Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और यहां पे लेके आया है यूपी बोर्ड कक्षा बारहवीं भौतिक विज्ञान। जी हाँ, ये फिजिक्स का सिलेबस है 2023 के लिए है। ये 2023 का एग्जाम की तैयारी करेंगे आप लोग, यूपी बोर्ड वाले हैं तो सिलेबस देख लें। इसका Pdf आप हमारे टेलीग्राम चैनल, सारे नोट्स और Pdf Telegram channel SKM study पर मिलता है। तो SKM study पर मिलेगा पूरा पूरा नोट्स भी आपको फ्री में SKM study पे मिल जाएगा टेलीग्राम पे। यूपी बोर्ड का नंबर वन टेलीग्राम चैनल है, इकतीस हजार से ज़्यादा सब्सक्राइबर है। Link in the description box, जी हाँ लिंक दिया गया, जाके आप ज्वाइन कीजिए। और या फिर आप सारे important question, मॉडल पेपर, Pdf, free notes आप हमारे official website SKM study classes dot com, याद रखना क्या है, SKM study classes dot com, उसका भी लिंक दिया गया है। इसका Pdf पेपर आपको मिल जाएगा, लिंक नीचे दिया गया है, वेबसाइट पर जाके डाउनलोड कर लीजिए। SKM study Telegram है और SKM study classes dot com हमारा क्या है, ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पे हम लोग यूपी बोर्ड कक्षा बारहवीं क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का सिलेबस देखने वाले हैं, कक्षा बारहवीं भौतिक विज्ञान 2023 के लिए यूपी बोर्ड वाले। तो आपको हम सारे सारे एक एक पॉइंट क्लियर करने वाले हैं इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यूपी बोर्ड परीक्षा 2023 की तैयारी सबसे बेहतरीन तरीके से हम आपको करवाने वाले हैं, आपके इस यूट्यूब चैनल SKM study पे करवाई जाएगी। तो सबसे पहले भाग एक की बात करेंगे, यानी खंड भाग खंड क रहेगा, खंड ख, या फिर भाग एक और भाग दो भी इसी नाम से आप कह सकते हैं। तो भाग एक में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं इसको चलिए देख लेते हैं। तो भाग एक में जो आपको पढ़ाया जाएगा वो पढ़ाया जाएगा, देखिए कुल 35 अंक आपका प्रश्न यहाँ पे बनेगा, 35 अंक के बनेंगे भाग एक से। दो दो पेपर होते हैं ना, भाग एक भाग दो, दो आपकी किताबें चलती हैं फिजिक्स की, भौतिक विज्ञान की। तो यहाँ पे इकाई भाग एक में कितने इकाई है, कुल पांच इकाई हैं। पहला क्या है, स्थिर विद्युत की, जिससे आपका आठ अंक बनेगा। दूसरा है धारा विद्युत, जिससे आपको सात अंक बनने वाला है। और धारा वैद्युत धारा चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबकत्व आपका इकाई तीन है, जो कि आपके आठ अंकों का बनेगा। और वैद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा प्रत्यावर्तित जो कि इकाई आठ है, सॉरी इकाई चार है, जो कि आठ अंकों का आपका बनेगा। और अंतिम इकाई पाँच है वैद्युत चुंबकीय तरंगे, जो कि आपके चार अंक आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में प्रश्न बनेंगे। अब बात करते हैं स्थिर विद्युत की, जो कि आठ अंक का इकाई एक होने वाला है। इसमें क्या क्या आपको पढ़ना है वो देख लेते हैं। वैद्युत आवेश पढ़ेंगे, आवेश का संरक्षण, कूलाम नियम, दो बिंदु आवेशों के बीच बल, बहुल आवेशों के बीच बल, अध्यारोपण सिद्धांत, सतत आवेश वितरण, वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र रेखाएं, वैद्युत द्विध्रुव, द्विध्रुव के कारण वैद्युत क्षेत्र, एक समान वैद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव पर बल आघूर्ण, वैद्युत फ्लक्स, गॉस नियम का प्रकथन तथा अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार, एक समान आवेशित अनंत समतल चादर, तथा एक समान आवेशित पतले गोलीय खोल के भीतर तथा बाहर, ये भी आपको इसमें पढ़ना है। और क्या पढ़ना है? वैद्युत क्षेत्र ज्ञात करने में इस नियम के अनुप्रयोग, वैद्युत विभव, विभवांतर किसी बिंदु आवेश, वैद्युत द्विध्रुव आवेशों के निकाय के कारण वैद्युत विभव, समविभव पृष्ठ किसी स्थिर विद्युत में दो बिंदु आवेशों के निकाय तथा वैद्युत द्विध्रुव की स्थिर वैद्युत स्थितिज ऊर्जा, चालक तथा विद्युत रोधी और किसी चालक के भीतर मुक्त आवेश तथा बद्ध आवेश, परावैद्युत पदार्थ तथा वैद्युत ध्रुवण, संधारित तथा धारिता, श्रेणी क्रम तथा समांतर क्रम में संधारितों का संयोजन, पट्टिकाओं के बीच परावैद्युत माध्यम होने होने अथवा न होने पर किसी समांतर पट्टिका संधारित की धारिता और संधारित में संचित ऊर्जा और वान डी ग्राफ जनित। तो ये सब आपके जो टॉपिक है, यह हम लोग इकाई एक स्थिर वैद्युतिकी में आठ अंक का पढ़ने वाले हैं। अब आपका इकाई दो आता है वैद्युत धारा, जो कि सात अंकों का रहने वाला है। इसमें क्या क्या पढ़ेंगे? वैद्युत धारा, धात्विक चालक में वैद्युत आवेशों का प्रवाह, अपवाह वेग यानी ड्रिफ्ट वेलोसिटी और गतिशीलता तथा इनका वैद्युत धारा संबंध, ओम का नियम, वैद्युत प्रतिरोध वी आई अभिलक्षण यानी रैखिक तथा अरैखिक, वैद्युत ऊर्जा और शक्ति, वैद्युत प्रतिरोधकता तथा चालकता, कार्बन प्रतिरोधक, कार्बन प्रतिरोधकों के लिए वर्ण कोड, प्रतिरोधकों का श्रेणी तथा पार्श्वक्रम संयोजन, प्रतिरोधक की ताप निर्भरता, सेल का आंतरिक प्रतिरोध, सेल का वैद्युत वाहक आपका बल यानी कि ई एम एफ तथा विभवांतर, सेलों का श्रेणी क्रम, समांतर क्रम संयोजन, किरचॉफ का नियम, इसके अनुप्रयोग, व्हीटस्टोन सेतु, मीटर सेतु, विभवमापी का सिद्धांत, विभवांतर तथा दोनों सेलों के बीच विद्युत वाहक बल ई एम एफ की तुलना करने में इसका अनुप्रयोग, किसी सेल के आंतरिक प्रतिरोध की माप इत्यादि को हम लोग पढ़ने वाले हैं। इसमें इकाई तीन में क्या क्या पढ़ेंगे आप लोग, जो कि इकाई तीन है आपका वैद्युत धारा चुंबकीय प्रभाव तथा चुंबकत्व, जो कि आठ अंकों का आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में पूछा जाएगा। और इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन कौन से उसको भी मैं आपको पूरा पूरा बताऊंगा, बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना है। पूरी यूपी बोर्ड 2023 की तैयारी SKM study पे कराई जाएगी फ्री नोट्स के साथ। तो इसमें आपको पढ़ना है चुंबकीय क्षेत्र की संकल्पना, ओस्टैंड का प्रयोग, बायोसेवर्ट नियम तथा धारा लूप में इसका अनुप्रयोग, एम्पियर का नियम, इसका लम, अनंत लंबाई से सीधे तार में अनुप्रयोग, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर बल, दो समांतर धारावाही चालकों के बीच बल एम्पियर की परिभाषा, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही लूप द्वारा बल आघूर्ण का अनुभव, चल कुंडली गैल्वेनोमीटर, इसकी धारा सुग्राह्यता तथा इसका अमीटर तथा वोल्टमीटर में रूपांतरण, धारा लूप चुंबकीय द्विध्रुव के रूप में तथा इसका चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, किसी परिभ्रमण करते इलेक्ट्रॉन का चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण और चुंबकीय द्विध्रुव यानी क्षण चुंबक के कारण इसके अक्ष के अनुदिश तथा अक्ष के अभिलंबवत चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय द्विध्रुव पर बल आघूर्ण तुल्यांकी परिनालिका के रूप में क्षण चुंबक, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र तथा चुंबकीय अवयव, अनुचुंबकीय और प्रतिचुंबकीय तथा लौह चुंबकीय पदार्थ उदाहरण सहित, साथ ही साथ वैद्युत चुंबकीय तथा इसकी तीव्रताओं को प्रभावित करने वाले कारक और अस्थायी चुंबक को हम लोग इकाई तीन में पढ़ने वाले हैं। उसके बाद आपकी इकाई चार आएगी। इकाई चार में क्या क्या पढ़ेंगे? इकाई चार का जो नाम है वह आपका है वैद्युत चुंबकीय प्रेरण तथा वैद्युत धारा, सॉरी प्रत्यावर्ती धारा, जो कि आपके आठ अंक के यूपी बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे। जो इकाई चार में हम लोग पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे इसमें वैद्युत चुंबकीय प्रेरण, फैराडे का नियम, प्रेरित ईएमएफ का ईएमएफ तथा धारा, लेंज का नियम, भंवर धाराएं, स्वप्रेरण तथा अन्योन प्रेरण, प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा तथा वोल्टता के शिखर, वर्ग माध्य मूल मान, प्रतिघात तथा प्रतिबाधा, एलसी दोलन यानी केवल गुणात्मक विवेचना इसमें देना है, श्रेणीबद्ध एलसीआर परिपथ में अनुनाद, एसी परिपथों में शक्ति, वाटहीन धारा, एसी जनित तथा ट्रांसफार्मर इत्यादि को हम लोग इकाई चार में पढ़ेंगे। इकाई पाँच में आपको क्या क्या पढ़ाएंगे? तो इकाई पाँच में आपको पढ़ाएंगे हम लोग विस्थापन धारा की आवश्यकता। उसके पहले इकाई पाँच का नाम क्या है? तो वैद्युत चुंबकीय तरंगे, जो कि ऊपर देख चुके हैं आप। इसका Pdf आप हमारी website S K M class dot com पर आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं Pdf, या फिर आप टेलीग्राम चैनल पर जाके इसकी Pdf आप प्राप्त कर सकते हैं, जो कि आपका चार अंकों का रहने वाला है। ठीक है, इसमें आपको क्या क्या पढ़ना है? विस्थापन धारा की आवश्यकता, वैद्युत चुंबकीय तरंगे, इसके अभिलक्षण, केवल गुणात्मक संकल्पना देना है इसमें, वैद्युत चुंबकीय तरंगों की अनुप्रस्थ प्रकृति, वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम, रेडियो तरंगे, सूक्ष्म तरंगे और रक्त दृश्य परावैगनी, एक्स किरणें, गामा किरणें और इसके उपयोग के विषय में मौलिक तथ्यों सहित आपको इसमें पढ़ना होगा। ठीक है, तो ये आपका क्या है? यह आपका है भाग एक खंड का आपका सिलेबस जो कि आपको पढ़ाया जाएगा। भाग एक आपका पैंतीस अंकों बनेगा। अब उसी प्रकार भाग दो यानी जो आपकी किताब सेकंड रहेगी, खंड ख रहेगा, इसमें आपका टोटल कितने अंकों का आने वाला है? तो पैंतीस अंकों का इसमें बनेगा। और इन पैंतीस अंकों में कितने इकाई पढ़ने हैं? तो कुल आपको चार इकाई पढ़ाया जाएगा। अब कहेंगे सर इकाई का नाम क्या क्या है? चलिए देख लेंगे चार इकाई कौन कौन सी हैं। इकाई एक प्रकाश की, जो कि आपका तेरह अंक बनेगा। इकाई दो द्रव्य तथा विकिरणों की द्वैत प्रकृति, जो कि छह अंकों का बनेगा। इकाई तीन परमाणु तथा नाभिक, जो कि आठ अंकों का बनेगा। और इलेक्ट्रॉन युक्ति का, जो कि आपका आठ अंकों का यहाँ पे बनने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग इकाई एक में भाग जो दो है किताब आपकी फिजिक्स की, इसमें इकाई एक यानी प्रकाश की, जो कि तेरह अंकों का बनेगा। इसमें क्या क्या पढ़ेंगे? तो प्रकाश का परावर्तन, गोलीय दर्पण, दर्पण सूत्र, प्रकाश का अपवर्तन, पूर्णांतरिक परावर्तन, इसके अनुप्रयोग, प्रकाशिक तंतु और गोलीय पृष्ठों का अपवर्तन, लेंस, पतले लेंसों का सूत्र, लेंस मेकर सूत्र, आवर्धन, लेंस की शक्ति संपर्क में रखे पतले लेंसों का संयोजन, लेंस और दर्पण का संयोजन, प्रिज्म से होकर प्रकाश का अपवर्तन तथा प्रक्षेप पर प्रकाश का प्रकीर्णन, आकाश का नीला वर्ण, सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय आकाश में सूर्य का रक्ताभ दृष्टिगोचर होना, प्रकाश यंत्र, प्रकाशिक यंत्र, मानव नेत्र, प्रतिबिंब बनना, समंजन क्षमता, लेंसों द्वारा दृष्टि दोषों का संशोधन जैसे निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, जरा दूर दूरदृष्टि दोष और अबिंदु बिंदुकता और सूक्ष्म दर सूक्ष्म दूरदर्शी, खगोलीय दूरदर्शक जो कि परावर्ती तथा अपवर्ती दोनों रहेगा। इसकी आवर्तन क्षमताएं, तरंग तरंग प्रकाश की तरंगाग्र तथा हाइगेंस का सिद्धांत, तरंग तरंगाग्रों का उपयोग द्वारा समतल तरंगों का समतल पृष्ठों पर परावर्तन तथा अपवर्तन, हाइगेंस का सिद्धांत के उपयोग द्वारा परावर्तन तथा अपवर्तन के नियमों का सत्यापन, व्यतिकरण, यंग का द्विझिरी प्रयोग तथा फ्रिंज चौड़ाई के लिए व्यंजक, कला संबंध स्रोत तथा प्रकाश का प्रतिपालित व्यतिकरण, एकल झिल्ली के कारण विवर्तन, केंद्रीय उच्छिष्ट की चौड़ाई, सूक्ष्मदर्शी तथा दूरदर्शी की विभेदन क्षमता, ध्रुवण, समतल ध्रुवित प्रकाश, ब्रूस्टर का नियम, समतल ध्रुवित प्रकाश तथा पोलराइडो का उपयोग इत्यादि को हम लोग इकाई एक में पढ़ेंगे प्रकाश की में। इकाई जो दो, इकाई दो क्या है आपका, वो है द्रव्य तथा विकिरणों की द्वैत प्रकृति, जो कि आपका छह अंकों का यहाँ पे बनेगा। इसमें क्या क्या पढ़ेंगे, विकिरणों की द्वैत प्रकृति, प्रकाश वैद्युत प्रभाव, हर्ट हर्ट्ज तथा लेनार्ड प्रेक्षण, आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण, प्रकाश का कणात्मक प्रकृति, द्रव्य तरंगों, द्रव्य तरंगे कणों की तरंगात्मक प्रकृति, द्रव्यबागली संबंध और डेविसन तथा जर्मन प्रयोग को पढ़ेंगे। इकाई तीन में क्या क्या पढ़ेंगे, इकाई तीन है आपका परमाणु तथा नाभिक, जो कि आठ अंकों का आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में बनेगा। अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग, परमाणु का रदरफोर्ड मॉडल, बोर मॉडल, ऊर्जा स्तर, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, नाभिकों की संरचना एवं आकार, परमाणु द्रव्यमान, समस्थानिक, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक रेडियोएक्टिविटी, अल्फा, बीटा तथा गामा किरणें, इसके गुण, रेडियोएक्टिव क्षय नियम और द्रव्यमान ऊर्जा संबंध, द्रव्यमान क्षति, बंधन ऊर्जा प्रतिन्यूक्लियन तथा द्रव्यमान संख्याओं के साथ इसमें परिवर्तन और नाभिकीय विघटन और संलयन को हम लोग पढ़ेंगे। इकाई चार में आपको क्या क्या पढ़ना है, जो कि आठ अंकों का बनेगा। इसमें इलेक्ट्रॉन युक्तियाँ, जो कि गुणात्मक आख्या तथा व्याख्या मात्र आपको देना है। इसमें हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, तो इसमें आपको पढ़ना है जो कि इंपॉर्टेंट है, इसका भी मैं आपको दे दूंगा, बिल्कुल आप टेंशन मत लीजिएगा। क्या क्या पढ़ेंगे, ठोसों में बैंड ऊर्जा, चालक, कुचालकता, कुचालक तथा अर्धचालक, अर्धचालक डायोड, ठीक है, अभिलाक्षणिक, और यहाँ पे डायोड दृष्टिकारी के रूप में एलईडी के अभिलाक्षणिक फोटोडायोड, सौर सेल, जेन जेनर डायोड, वोल्टता नियंत्रक के रूप में जेनर डायोड, संधि ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर किया, ट्रांजिस्टर के अभिलाक्षणिक, ट्रांजिस्टर प्रवर्धक के रूप में तथा ट्रांजिस्टर दोलित के रूप में लॉजिक गेट और एंड नेट, नैंड और नॉर तथा ट्रांजिस्टर स्विच के रूप में इत्यादि को हम लोग पढ़ेंगे। एक बात याद रखना, इसमें जो भी सिलेबस बताया गया है हंड्रेड परसेंट है। अभी दो हज़ार तेईस के लिए सिलेबस नहीं जारी किया गया, लेकिन आशा यही है, अनुमानित यही है कि इस बार आपके यूपी बोर्ड में सिलेबस में कोई कटौती नहीं की जाएगी। अगर कटौती की जा रही तो आपको तुरंत अपडेट कर दिया जाएगा। और हाँ, इसमें मैंने क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स के सिलेबस को पूरा डिस्कशन किया गया है एक एक करके, इसमें कोई भी सिलेबस नहीं छूटा है। आप इसका Pdf Telegram channel SKM study download कर सकते हैं, या फिर हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है S K M study class dot com पर जाके इसको प्राप्त कर सकते हैं, और link in the description box. Okay दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।